सो, हमें समझ में नहीं आता है दोस्तों कि इस आईसी के साथ क्या क्या बेसिकली फॉल्ट आ सकते हैं। तो मैं आज सारी चीज़ ए टू जेड क्लियर करूंगा। होपली आपने अगर ये चीज़ किसी इंस्टीट्यूट में पढ़ी है तो आप कंपेयर कर सकते हैं मेरे पढ़ाने और उनके पढ़ाने के अंतर में। और अगर आपने नहीं पढ़ी या पढ़ने जा रहे हैं तो आप अभी इसको देखिए और फिर आप देखिए कि वो क्या इस लेवल पे आपको पढ़ा रहे हैं कि नहीं पढ़ा रहे हैं। ठीक है, ये मॉसफेट है और ये जो मॉसफेट है दोस्तों, ये यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो ये एक पी चैनल का मॉसफेट है।
ये ये मॉसफेट
और इसके जो गेट है सी के आगे ना ऐसे zero, I two C, I two C one, I two C two, तो ये zero one two three four.
आई टू
तो हमें ये टेबल समझना होता है कि कौन सा नंबर हमारे बूटिंग के लिए प्रोसेस में यहाँ देखने को मिल रहा है जो कि इसकी एफ फोर की लाइन पे आ रहा है।
ये कैपेसिटर आपको
अगर हम यहाँ देखेंगे सो यहाँ पर देखिए, ये देखिए एफ फोर की लाइन पे।
चेक करना है। दूसरा
अगर हम बात करें तो दोस्तों यहाँ पर आप देखिए आपको दो एक वोल्ट तीन वोल्टेज दिखाई दे रहे हैं। एक आपको 3.3, एक आपको 1.8।
हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत।
So hi my YouTube family, कैसे हैं आप सभी लोग? दोस्तों सबसे पहले wish you very happy Diwali and आपको एंड आपके सारे परिवार को asiatelecom की पूरी टीम की तरफ से आप सभी लोगों को wish you very happy Deepawali. दोस्तों इस दीपावली के पावन पर्व पे आज मैं आपके लिए एक बहुत अच्छा सोल्यूशन लेके आया हूँ और एक बहुत अच्छा सर्किट लेके आया हूँ। जो लोग भी एंड्रॉयड पढ़ रहे हैं, जो लोग मेरे से जुड़े हुए हैं, मुझे लगता है कि मुझे उनको कुछ iPhone भी समझाना चाहिए ताकि वो iPhone में भी एंटर करें। iPhone दोस्तों बिल्कुल मतलब अगर मैं बोलूँ iPhone बहुत कठिन नहीं है पर बहुत सरल भी नहीं है। बट iPhone को समझने का सबसे पहला जो गेट होता है वो होता है एंड्रॉयड। अगर आप एंड्रॉयड को समझ गए तो आप iPhone को बहुत अच्छे से समझ जाएंगे। तो मैं सभी लोगों को ये दरख्वास्त करूँगा कि जो भी iPhone करना चाहता है वो पहले एंड्रॉयड करे फिर iPhone करे। और मैं आप लोगों को प्लीज़ एक बार ज़रूर ये कहना चाहूँगा कि प्लीज़ आप दोनों कोर्स एक साथ मत करो, किसी भी इंस्टीट्यूट के बहकावे में मत आइए। अगर आप iPhone और एंड्रॉयड अगर दोनों एक साथ कर रहे हैं तो आप प्लीज़ अपने पैसे बर्बाद मत कीजिए। आप देखिए, आप किसी भी इंस्टीट्यूट में जाइए, भले वो iPhone एंड्रॉयड दोनों एक साथ पढ़ाते हैं, तो आप पहले या तो एंड्रॉयड सीख लिए, फिर उस पर काम कीजिए, फिर बाद में दो तीन महीने के बाद, भले ज़्यादा टाइम मत रोकिए, दो महीने बाद फिर आके iPhone सीख लीजिए। बट दोस्तों ये एक दिन ये पढ़ रहे हैं, एक दिन ये पढ़ रहे हैं, सुबह वो पढ़ें, शाम को वो पढ़ें। आप अगर अपने आप को अगर ये सब इतना हलवा लगता है, अगर आपको इतना इजी लगता है, तो ये मोबाइल रिपेयरिंग को छोड़ के आईएएस ज्वाइन कीजिए और देश में सिविल सर्विस को ज्वाइन करके बड़े अफसर बनिए और अपने आसपास लोगों को घुमाइए। क्या ये मोबाइल रिपेयरिंग में आपको कोई क्या नाम कमा लेंगे अगर आप इतने अगर आईक्यू लेवल है आपका इतना बढ़िया और इतने समझदार हैं कि आप सवेरे iphone समझ लेंगे और शाम को एंड्रॉयड और यहाँ से जाने के बाद दोनों फ़ोन बना लेंगे। तो ये ये वाकई चमत्कार है जो पॉसिबल मेरे हिसाब से नहीं है। और जहाँ हो रहा होगा सो आउटपुट मुझे पता नहीं है कि क्या मिल रहा होगा, बट I think ये पॉसिबल नहीं है। स्टूडेंट कहीं ना कहीं जाके डीमोटिवेट हो जाता है क्योंकि यूएफआई भी समझना है, नैंड प्रोग्रामिंग भी समझनी है और दोनों ही अलग अलग है, ठीक है। सो प्लीज़ इस video को पॉजिटिव लीजिए, एक मैसेज की तरह है, इसको कोई अपने तरफ ना ले, मैं यही कहना चाहूँगा, क्योंकि Devratn Agrawal सिर्फ स्टूडेंट की भलाई के लिए बात कर रहा है कि आप एंड्रॉयड पहले पढ़ लो, कोई दिक्कत नहीं है, आप जिससे भी पढ़ना चाहो, और उसके बाद फिर वहाँ पे बोलो सर मुझे iphone पढ़ा दो, और अगर आपको वहाँ पर एंड्रॉयड नहीं आता तो सीधा iphone पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है। पर iphone पढ़ने के बाद दोस्तों हैंड स्किल बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ज़्यादातर फ्रेशर बच्चे जो iphone में जाते हैं और सीधे तीस चालीस पचास हज़ार के फ़ोन में काम करेंगे, सो आपको बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं इस video को। ये video डेडिकेट करता हूँ यूट्यूब सीरीज़ पे। अभी होपफुली इसके आगे भी इस पर video बनाऊँ, सेवन पे भी बनाऊँगा और एक्स पे भी बनाऊँगा। हालांकि एक्स पे मैं थ्री स्टार पे, एक्स पर मैं टिग्रिस पे video बना चुका हूँ, जो कि मैं अगर बोलूँ कि चार्जिंग आईसी है। बट हम बात करेंगे u2 की और अभी हम बात करेंगे iPhone 6 की। तो iPhone 6 में u2 और iPhone 8 के बाद या iPhone X तक, जिसको हम बोलते हैं हाइड्रा, हाइड्रा आईसी बोलते हैं, सो हम आज उसकी बात करेंगे। दोस्तों u2 का बेसिकली जो नाम होता है वो ट्रिस्टार होता है, और ट्रिस्टार की हम बात करेंगे, और जो टिग्रिस बोला जाता है वो इसकी चार्जिंग आईसी को बोला जाता है। सो आइए इसके बारे में थोड़ा बात करें। सबसे पहले देखिए ये आपका iphone का बोर्ड है। अब आपकी u2 किधर है मैं आपको सब चीज़ बताऊंगा कि u2 basically क्या काम करता है। पहले मैं आपको लोकेट करा दूँ, तो मैं आपको अगर u2 दिखाऊँ तो दोस्तों you, u2 आपकी जस्ट आपकी नैंड के नीचे यहाँ पर प्रोजेक्ट की गई है, ये देखिए यहाँ पर। तो आप नोटिस कीजिएगा, अगर मैं यहाँ पर आपको दिखाऊं, आप नोटिस कीजिए दोस्तों यहाँ पर ये जो आईसी है, ठीक है, ये आईसी आपकी u2 है और ये जो आईसी है ये आपकी टिग्रिस है। सो अगर मैं बात करूं, यह आईसी आपकी टिग्रिस है और ये आपकी ट्री स्टार है, दोनों ही अलग आईसी है। ये एक कंप्लीट चार्जिंग प्लस अगर मैं बात करूं ये डीसी टू डीसी आईसी है, एक प्रोटेक्शन आईसी आप बोल सकते हैं, डीसी टू डीसी ऐसा भी काम कर रहा है। इसके साथ एक प्रोटेक्शन और लगा हुआ है, तो ये डीसी टू डीसी कन्वर्टर लगा हुआ है। और ये दोस्तों आईसी, ये एक यूएसबी आईसी है प्लस एक चार्जिंग इनेबल आईसी है, तो ये दोनों काम कर रही है। ये आपका यूएसबी का भी काम कर रही है, पर अगर मैं बोलूँ कि यूएसबी यूज़ नहीं करना, सिर्फ चार्जिंग इनेबल भी कर रही है। अगर ये ख़राब होगी तो चार्जिंग भी इनेबल नहीं होगी।
सो, बहुत सारे मसले होते हैं इसके साथ। सो, हमें समझ में नहीं आता है दोस्तों कि इस आईसी के साथ क्या क्या बेसिकली फॉल्ट आ सकते हैं। तो मैं आज सारी चीज़ ए टू जेड क्लियर करूंगा। होपली आपने अगर ये चीज़ किसी इंस्टीट्यूट में पढ़ी है तो आप कंपेयर कर सकते हैं मेरे पढ़ाने और उनके पढ़ाने के अंतर में। और अगर आपने नहीं पढ़ी या पढ़ने जा रहे हैं तो आप अभी इसको देखिए और फिर आप देखिए कि वो क्या इस लेवल पे आपको पढ़ा रहे हैं कि नहीं पढ़ा रहे हैं, ठीक है, ये भी आप कंपेयर कीजिएगा। तो जैसे कि मैंने बताया ये U2 है, ये एक USB IC है। पहले इसको इसके मैं आपको फंक्शन बता दूं, ये एक USB IC है और ये चार्जिंग एनेबल है। USB मतलब आपके डाटा को देना लेना, ये सब काम करना, फ्लैशिंग करना, USB का काम होता है फ्लैशिंग करना, डाटा लेना देना। और ये आपकी चार्जिंग आईसी है, टिग्रिस आईसी है, और जिसका काम सिर्फ चार्जिंग का काम होता है और ज़्यादातर चार्जिंग आईसी या फ़ोनों में डीसी टू डीसी का भी काम कर रही हैं, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर तो मैंने आपको बता दिया है, अब मैं बात करता हूँ इसके यूएसबी सर्किट में। सो आप देख सकते हैं ये चार्जिंग आईसी, ये यू सॉरी ये यूएसबी आईसी का एक ब्लॉक डायग्राम है और इस ब्लॉक डायग्राम में बेसिकली सारी सर्किट को यहाँ पे क्लियर तरीके से बताया गया है। जो सॉफ्टवेयर मैं यूज़ कर रहा हूँ वो वूजिंग यूज़ कर रहा हूँ दोस्तों, और ये सॉफ्टवेयर मैंने जेडेक्स मलिक सर से परचेस किया है। अगर आपको ये सॉफ्टवेयर परचेस करना है तो आप जेडेक्स मलिक सर को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मैंने नीचे नंबर दिया हुआ है, ठीक है। सो अगर मैं बात करूँ यहाँ पर यूज़ होने वाली कौन कौन सी आईसी है, सबसे पहले मैं आपको इस सर्किट में ये बताता हूँ कि इस सर्किट में यहाँ पर आप नोटिस कीजिए कि इस सर्किट में ओवरऑल कौन कौन सी आईसियाँ यूज़ की गई हैं। तो मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ, देखिए तो फ़िलहाल ये जूम इन जूम आउट नहीं हो रहा है, तो जितना ये जूम आउट और जूम इन हो सकता है मैं उसमें आपको बता रहा हूँ। दोस्तों ये जो पार्ट है ये इसका सीपीयू पार्ट है, ठीक है। तो ये जो पार्ट आपको दिखाई दे रहा है ये इसका सीपीयू पार्ट है। ये जो जितना भी बीच वाला पार्ट है ये इसका U2 वाला पार्ट है, मतलब यूएसबी आईसी, ठीक है, U2 जो आपके थ्री स्टार बोलते हैं। और दोस्तों ये जो पार्ट है ये इसका पीएमयू पार्ट है, मतलब इसका पावर आईसी का पार्ट है, ठीक है। और दोस्तों ये जो पार्ट है ये इसका बीबी सीपीयू का पार्ट है, ठीक है, ये इसका बेसबैंड सीपीयू है। और ये जो पार्ट है दोस्तों ये आपके ये कनेक्टर का पार्ट है, और ये इसको हम एफपीसी कनेक्टर या हम B to B connector, basic B to B connector में हाँ नहीं बोलूँगा क्योंकि कोई दूसरा बोर्ड नहीं लगा है, बट आप बोल सकते हैं दूसरा बोर्ड, तब फ्लैक्स प्रिंट कनेक्टर, ठीक है। सो ये कनेक्टर यहाँ पर दिया हुआ है। और दोस्तों उसके साथ में और भी यहाँ पर दिया हुआ है, फिलहाल आप इतना नोटिस कर सकते हैं, इतना फोटो खींच सकते हैं ताकि आपकी नॉलेज हो। और ये अब ये सीपीयू है और ये आपका पावर है, ये बीबी सीपीयू है, ये आपका कनेक्टर है। अब मैं आगे जाऊंगा, अब मैं नीचे आके थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ, देखिएगा। सो अब यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर आपको क्या देखने को मिल रहा है। दोस्तों यहाँ पर ये जो आईसी है ये इसकी चार्जिंग आईसी है, वही टिग्रिस।
ठीक है। और दोस्तों ये जो आईसी है ये एक मॉसफेट है, ठीक है, और एफईटी एक मॉसफेट है। और दोस्तों ये जो आईसी है ये ऑडियो आईसी है। सो आप देखो यहाँ पर यू जीरो नाइन डबल जीरो को भी जोड़ा गया है एक ऐसा ऑडियो, मतलब एक ऐसा यू, एक ऐसा आईसी जिसको सीपीयू के साथ जोड़ा गया है। चलो समझ में आता है कमांड के लिए, पर बेसबैंड के साथ क्या है, नेटवर्क का क्या, क्या सीन यू टू के साथ। सो आप सोचो कि उसको ऑडियो के साथ भी जोड़ दिया गया है और उसको आप सोचो कि यहाँ पर बेसबैंड, ऑडियो, पावर किस किस के साथ जोड़ा गया है। तो देख इस तरह से एक डायग्राम बनते हैं। सो जैसे कि मैं बता रहा हूँ कि जो मेरे समझाने का तरीका है, आप ये भी नोटिस करो कि आपको उससे कहीं अच्छा और बेहतर समझ में सम, समझाया जा रहा है कि नहीं समझा समझाया जा रहा है और डिटेलिंग दी जा रही है कि नहीं दी जा रही है। सो ये भी समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों, ठीक है, क्योंकि हर लाइनों का मतलब होता है और बहुत सारी लाइनों में आ, मैं काम भी करना पड़ता है। अगर आप बात करते हैं चिप लेवल की तो ओरिजिनल चिप लेवल इसे ही कहते हैं, ठीक है। तो चलिए अब मैं बात करता हूं। अब सबसे पहले दोस्तों हम इस पर क्लियर करेंगे। सो हमेशा ध्यान रखिएगा आईसीओ के प्रोटोकॉल, जैसे कि मैं अपनी क्लास में समझाता हूं, फिलहाल मैं उन प्रोटोकॉल को तो यहाँ पे नहीं बोलूँगा, बट मैं ये बोलूँगा कि सबसे पहले आपको आईसीओ के वोल्टेज की बात करनी है। तो यहाँ पे जो भी रेड कलर दिखाई दे रहा है वो आईसीओ के वोल्टेज है। तो चलिए आइए देखते हैं कि आईसीओ पर वोल्टेज कहाँ कहाँ और किधर से आ रहे हैं। सो आप देखिए जहाँ जहाँ रेड है, जैसे एक रेड ये है और एक रेड कुछ यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, तो इसका मतलब ये वोल्टेज की लाइन है। सो आइए इसकी वोल्टेज की लाइन को पढ़ते हैं यहाँ पर और इसकी वोल्टेज की लाइन को समझेंगे यहाँ पर कि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। तो नोटिस कीजिएगा, सबसे पहले अगर हम बात करें, देखिए इसको मैं इस तरह से रख लेता हूँ, ठीक है। अब आपको ये दिखाई दे रहा होगा। तो अब हम इसके वोल्टेज की जानकारी लेते हैं दोस्तों। सबसे पहले जो अगर बात करें इस पर जो वोल्टेज है, आप नोटिस करो टी ट्री स्टार, देखिए टी स्टार मतलब U2 से एक पीएमयू, एक होर्स रीसेट लाइन आती है। मतलब बेसिकली पावर इसको एक रीसेट लाइन देता है कि ये जब भी हम चार्जर लगाते हैं तो ये इस आईसी को एक बार रीसेट करता है। फर्स्ट टाइम इसको रीसेट किया जाता है ताकि ये सारे वोल्टेज को ले सके और उसके बाद ऑन हो सके। सो ये रीसेट आप देखेंगे तो यहाँ से भी चलेगा एक सीपीयू से, और सीपीयू इसको रीसेट लाइन देती है, साथ में ये सीपीयू इसको पावर को भी रीसेट लाइन देती है, जिसमें पुलअप रजिस्टर 1.8 वोल्टेज के साथ लगा हुआ है। यहाँ पर एक पुलअप रजिस्टर लगा हुआ है 1.8 वोल्ट, एक हंड्रेड के का रजिस्टर। सो अगर ये रजिस्टर भी निकल जाएगा तो भी आपका यूएसबी काम करना बंद कर देगा, क्योंकि वो रिसेट ही नहीं होगा। सो इसको रिसेट होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ये इसको पावर को भी भेज रही है कि इनकेस अगर सीपीयू उसको रिसेट नहीं कर पा रही है तो ये पावर इसको डायरेक्ट रिसेट कर सके, ठीक है। सो इसको दोनों ओर से रिसेट दिया जा रहा है। सो अगर मैं बात करूँ तो ये हो गया पहला। दूसरा, अगर यहाँ पर आप देख सकते हैं 1.8 वोल्टेज आपको चेक करना है। दूसरा अगर हम बात करें तो दोस्तों यहाँ पर आप देखिए आपको दो एक वोल्ट तीन वोल्टेज दिखाई दे रहे हैं। एक आपको 3.3, एक आपको 1.8 और एक आपको 3.0, और ये तीनों ही वोल्टेज आपको यूएसबी के पास चेक करने हैं। और तीनों ही वोल्टेज अगर आएंगे तो हम यूएसबी को समझेंगे कि वो हाँ इनपुट ले रही है, ठीक है। सो अगर मैं बात करूंगा और यही वोल्टेज रिसेट के बाद आते हैं तो रिसेट होगी तो ही ये वोल्टेज जनरेट होंगे। तो सबसे पहले आपको 3.3 इस कैपेसिटर में चेक करना है। ये जो बाहर लगा हुआ है ये एसेसरीज़ क्या, ये बेसिकली जो आप बात करेंगे सप्लाई होती है उसकी, तो उसके लिए इसको वोल्टेज मिल रहा है। दूसरा आपको 1.8 एक एच डी रैम से मिल रहा है जो आपके ऊपर रैम से बन रहा है, और ये बेसिकली ऑन होने से ऑफ होने तक बनेगा। जैसे कि आपने फ़ोन में ऑन करोगे और ये, ये देखिए कॉयल लगा हुआ है उसके साथ में, और ये आप इस कैपेसिटर में चेक करोगे आपको यहाँ पर 1.8 मिलना चाहिए। सो इसको रैम के भी डायरेक्ट वोल्ट मिल रहे हैं। अगर दोस्तों ये लाइन शॉर्ट रही तो आपका फ़ोन डेड हो जाएगा। ये आपकी सोचने की, आप ये आपको गौर करने की बात है कि अगर इस कैपेसिटर में शॉर्टिंग गई यूट्यूब पे काम करते समय, या ये कैपेसिटर ये किसी भी तरीके से ये लाइन लीकेज या शॉर्ट हुई या कहीं से कनेक्ट हो गई तो आपका फ़ोन डेड हो जाएगा, क्योंकि एच डी रैम की लाइन ये कनेक्टेड है। अब बात करेंगे इसको एक वोल्टेज और मिल रहे हैं जो कि यहाँ पर मैं दिखाना चाहूँगा। ये 3.33 स्टार ये इस आईसी को इनेबल करने के लिए, ऑन करने के लिए तीन वोल्टेज दिए जा रहे हैं, जो कि आपको इस कैपेसिटर में बाहर चेक करना है कि वो कहाँ है। जैसे ये है सी वन सात सात सौ, आपको यहाँ देखने को मिल रहा है, ये देखिए ये ये कैपेसिटर आपको यहाँ देखने को मिल रहा है जो कि इसकी एफ फोर की लाइन पे आ रहा है। अगर हम यहाँ देखेंगे सो यहाँ पर देखिए, ये देखिए एफ फोर की लाइन पे इसको यहाँ पर आ रहा है। सो बेसिकली आपको पहले ये तीन वोल्टेज आपको मेजर करने पड़ेंगे, एक 3.3, एक 1.8 और 3.0। और अगर आप रीसेट की लाइन के वोल्टेज मेजर करना चाहते हैं तो ये आप टेस्ट पॉइंट दिया हुआ है, आप यहाँ पर चाहें तो इस टीपी पर ध्यान दीजिएगा, इस टीपी पे, इस टीपी पर ये टेस्ट पॉइंट को मेजर कर सकते हैं, ठीक है। और बाकी एक रजिस्टर को भी आप 1.8 वोल्टेज मेजर कर सकते हैं, बट इस लाइन को अगर आपको मेजर करना होगा दोस्तों तो ये आप नहीं कर पाएंगे। आप इस आईसी का जीआर उतार के चेक कर सकते हैं, ठीक है, यहाँ पर। सो ये आपको सेम बोर्ड या आपको जो वूजिंग का जीआर है या जो जेड एक्स डब्ल्यू का जीआर है, उस जीआर से इसको मैच करना पड़ेगा। सो अब मैं बात करता हूँ यहाँ पर। अब इसके बाद आपने देखा कि ये वोल्टेज की लाइन हो गई है। अब इसको हम थोड़ा सीपीयू पर आ जाते हैं। अब सीपीयू पर आपको सबसे पहले यहाँ पर ये कुछ लाइन देखने को मिल रही है, ठीक है। अब हम इस लाइन की बात करेंगे तो दोस्तों ये हमारा सीपीयू है और ये हमारा U2 है। सो सबसे पहले आपको मैं बता देना चाहता हूँ, जैसे यहाँ पे 90 AP by transistor, sorry transistor पढ़ रहा हूँ मैं, 3 स्टार यूएसबी पॉजिटिव और यूएसबी निगेटिव। ये जो दो सप्लाई है दोस्तों, ये सप्लाई हमारी डाटा शेयरिंग की सप्लाई होती है और इस सप्लाई के थ्रू हम एपी को डाटा शेयर करते हैं, जो भी डाटा हम कंप्यूटर से लेते हैं। सो बेसिकली ये सप्लाई हमारी डाटा शेयरिंग की सप्लाई होती है, ठीक है, जो U2 से एपी को जाती है। अगर मैं बात करूं एक ये UART, अगर मैं बात करूं ये डीबग UART, और अगर मैं बात करूं UART और ये JTAG, ये जितनी भी जो सप्लाई होती है दोस्तों, ये एज अ टेक्नीशियन को हमें चेक करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि ये सप्लाई बेसिकली कंपनी यूज़ करती है और कंपनी अपनी फर्मवेयर डालने के लिए या IMEI या कोई भी जो बात करें, अगर उसको कोई टेस्ट करने के लिए, किसी चीज़ को अपने वर्जन या अपने सॉफ्टवेयर को टेस्ट करने के लिए या कुछ इसमें राइट रीड राइट करना है तो उसके लिए ये सप्लाई यूज़ करती है। सो ये सप्लाई के वो टेस्ट पॉइंट निकालती है, बाकी हमको इसको चेक करने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो और ये वाली सप्लाई भी बेसिकली डाटा रीड राइट करने के लिए की जाती है। जैसे हम यूएसबी से बात करते हैं तो यहाँ से हम डाटा रीड राइट कर सकते हैं, ठीक है। सो ये वाली जो सप्लाई है ये कंपनी यूज़ करती है, ये हमको यूज़ करनी ही नहीं। UART, ये JTAG, तो ये सारी चीज़ें आपको, आपसे भी इस चीज़ों, आप इससे भी इन पैडों के अंदर GR check कर सकते हैं कि ये कनेक्टेड है कि नहीं है। बाकी इन, ये इससे कोई ज़्यादा आपको फॉल्ट मिलेगा नहीं। अब अगला अगर मैं बात करूंगा यहाँ पर दोस्तों, इसके बाद जो आपको सीपीयू से जो मेन सप्लाई देखने को मिल रही है वो सप्लाई है आपकी I2C। अब I2C दोस्तों iPhone में बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जैसे एंड्रॉयड में बात करें तो आपको I2C देखने को मिलेगा जो बहुत सारी IC से कनेक्ट होता है। यहाँ पर भी I2C बहुत सारी IC से कनेक्ट होता है। आपको I2C table समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। I2C table मतलब बेसिकली I2, देखो दोस्तों I2C के आगे ना ऐसे zero, I two C, I two C one, I two C two, तो ये zero one two three four. तो हमें ये टेबल समझना होता है कि कौन सा नंबर हमारे बूटिंग के लिए प्रोसेस में सीक्वेंस में लगाया गया है। सीक्वेंस समझते हैं आप, पहले ये, उसके बाद दूसरा, तीसरा। सो, आप ध्यान रखना, iPhone अभी फिलहाल इस 6 की अगर मैं बात करूंगा तो इसमें iPhone आई टू जीरो की लाइन है, बूट सीक्वेंस में यूज़ की जाती है। अगर आई टू सी जीरो अगर आपको कहीं पे भी दिखाई दे रहा है और अगर वो लाइन नहीं आ रही है किसी आईसी को, या वो लाइन लीकेज या डैमेज हो गई है, तो आपका फ़ोन बूट नहीं करेगा और लो बूटिंग पर आपका फ़ोन आ जाएगा, ठीक है। तो इसको मैं बताना चाहता हूँ कि ये जो आई टू सी आप लाइन देख रहे हैं, यहाँ पर आप जीरो दिखाई दे रहे हैं। तो इसका मतलब ये है दोस्तों कि अगर ये लाइन से दिक्कत गई तो U2 से भी फ़ोन डेड हो सकता है, U2 से भी फ़ोन आपका यहाँ पर बंद हो सकता है। सो ये दिमाग में आप रखिएगा, क्योंकि यहाँ पे आई टू सी की लाइन दी है और वो बूट करने नहीं देगी, प्रोसेस नहीं करने देगी, सीपीयू कमांड नहीं कर पाएगा बाकी सारी आईसीओ को, ये उनसे डाटा शेयरिंग नहीं कर पाएगा, ठीक है।
आप अगर इस लाइन को चेक करना चाहते हैं तो ये टेस्ट पॉइंट यहाँ पे दिया हुआ है। एंड्रॉयड में टीपी बुलाते हैं, यहाँ पर पीपी बुलाते हैं। अगर मैं बात करूं, आप इन रजिस्टर पे भी चेक कर सकते हैं, आपको दोनों रजिस्टर पे 1.8 वोल्टेज मिलना चाहिए। और आप इन टेस्ट पॉइंट पे भी चेक कर सकते हैं, आप इसको टेस्ट पॉइंट पे 1.8 और इसका दो तरह का आप जीआर उठा सकते हैं। हम्म? दोस्तों यहाँ पर जो जीआर आपको मिलना चाहिए वो 300 से साढ़े छः सौ के आसपास मिलना चाहिए। और ये जीआर रिवर्स कंडीशन में भी चेक करना है आपको, किसी भी सूरत पे 700 से ऊपर जीआर नहीं चाहिए। अगर आपको इस पर 700 से ऊपर जीआर आया, जैसे साढ़े सात सौ या 800, तो मतलब आई टू सी लाइन आपका कहीं ना कहीं मिस हो चुका है और जो किसी दूसरे आईसी से ऐड होकर आ रहा है। मतलब आपको हो सकता है वो सीपीयू से लाइन कट गई है, सो ये दिमाग में रखना, या लीकेज हो गया है, तो ये आपको इस लाइन को पूरा चेक करना पड़ेगा ये किस किस आईसी में जा रहा है। सो जैसे हम बात करेंगे, ये जा रहा है डी थ्री और डी फोर में। आप ध्यान रखिएगा डी थ्री और डी फोर में। अगर मैं यहाँ पर आपको दिखाऊं, देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं ये you to आपको दिखाई दे रहा है। सो ये इसका डी थ्री है और ये डी फोर है। आप देखिए डी थ्री में टच किया तो यहाँ पे लिखा हुआ है I two C zero H D A, और अगर मैं इसको माइनस करूं तो आप नोटिस करिएगा, ये देखिए ये और कहाँ कहाँ जा रहा है। सो आप देखिएगा ये सी पी यू में जा रहा है, आप देखिएगा ये पावर में जा रहा है, आप देखिएगा यहाँ एक फ्लैश स्टोरेज आईसी है उसमें जा रहा है, आपकी ग्राफिक्स आईसी में जा रहा है यहाँ पर। तो दोस्तों आप इस यहाँ पर आपको इस, इस आईसी को उतार के इसका पैड लाइन चेक करना होगा, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं यहाँ पर ये हो गई हमारी आई टू सी की लाइन, और हम देखते हैं अब हमारे को एक लाइन और जा रही है, ये जा रही है three star to A P interrupted की लाइन। दोस्तों इंटरप्टेड क्या होता है? इंटरप्ट मतलब किसी को रोकना है ना, इंटरप्ट करना। सो, यहाँ पे थ्री स्टार एपी को इंटरप्ट कर रहा है। क्यों कर रहा है? जैसे ही आप चार्जर, जैसे आप इस फ़ोन स्टैंड बाय मोड पे चला जाता है तो ये थ्री स्टार एपी को ये बताना चाहता है कि भैया अब आप सारी लाइनों को, आप जो भी हैं, जो सारी सप्लाई है उसको इंटरप्ट करो, उसको रोको, क्योंकि फ़ोन स्टैंड बाय मोड पे चला गया है। तो आप ये नोटिस कीजिएगा कि जब भी, भी फ़ोन स्टैंड बाय मोड पे जाता है तो आपका ग्राफिक्स हो या लाइट हो वो आपका नहीं आता है, मतलब आपका फ़ोन स्लीप मोड पे चला जाता है, जिसको हम स्टैंड बाय मोड कहते हैं, ठीक है। तो ये इंटरप्ट की लाइन भी आपको चेक करनी पड़ेगी यहाँ पर। और आप देखिए तो ये इस आई इस ये लाइन इस आईसी पे भी U two one two zero two एक आईसी पर भी जा रही है। तो बेसिकली ये इंटरप्टेड की लाइन भी आपको चेक करनी पड़ेगी। सो, अगर आपको लगता है कि मतलब फॉल्ट, अब देखो मैं आपको एंड में बताता हूँ किस किस फॉल्ट पे क्या क्या लाइन आपको चेक करनी पड़ेगी, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद हम बात करते हैं, ये हमारी ओवरऑल सीपीयू की लाइन हो गई। सो हमने देखा यहाँ पर हमने पावर की लाइन देख ली, हमने यहाँ पे सीपीयू की लाइन देख ली। अब हम ये कनेक्शन को देखेंगे कि ये सारे कनेक्शंस क्या हैं। सो नोटिस कीजिएगा यहाँ पर सबसे पहले मैं बता दूं, यहाँ ऊपर दो बेसबैंड के कनेक्शन दिए हुए हैं। तो बेसबैंड आईसी भी ट्री स्टार को कुछ डाटा सेंड कर रही है। और अगर हमने ये नोटिस करते हैं कि यहाँ पर अगर आईएमईआई का फॉल्ट आता है, जैसे आईएमईआई नहीं आ रहा है और अगर आप नेटवर्क सेक्शन में सारी चीज़ें कर चुके हैं तो आपको एक बार यूट्यूब भी एक बार निकाल कर उसको या पैड लाइन चेक करके या उसको रिबोल या उसको चेंज करके देखना पड़ेगा। सो ये दिमाग में रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर कहीं ना कहीं बेसबैंड भी इससे जुड़ा हुआ है, ठीक है। अब मैं बात करूंगा यहाँ पर कि मेरे कनेक्शन की। सो यहाँ पर इन कनेक्शन की सबसे पहले मैं बात करूंगा। दोस्तों ये मेरा कनेक्टर है जिससे केबल जुड़ा होता है, जैसे मैं चार्जर लगाता हूँ, और ये मेरा U2 है। तो आप नोटिस करो ये मेरा U2 है और ये मेरा कनेक्टर है, ठीक है। तो अगर मैं बात करूंगा अब मैं इस कनेक्शन की, तो सबसे पहले आप देखिए यहाँ पर pair one positive, pair one negative, pair two positive और पेयर टू निगेटिव। सो आप देखिए यहाँ पे pair one positive, pair one negative की लाइन है और पेयर टू पॉजिटिव और पेयर टू निगेटिव की लाइन है। तो ये क्या काम कर रही है? तो दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये वाली जो लाइन है ये आपके पीसी से कनेक्शन बना रही है। सो अगर आपका पीसी से कनेक्शन हो रहा है, सो बेसिकली इस लाइनों से हो रहा है, ठीक है। दूसरा जो पेयर टू काम कर रही है, ये आपके डाटा सेंड करने का काम कर रही है। जैसे आप फोटोज़ हो गया या आप वीडियो कर रहे हैं, तो ये आपकी लाइन उस डाटा को सेंड करने का काम कर रही है, ठीक है। एक कनेक्शन बना रही है, एक डाटा को सेंड कर रही है। अब मैं बात करूंगा, ये तो आपको समझ में ही आ गया होगा, ये आपके ये आपके यूएसबी को डिडक्ट कर रही है, जिससे आपका यूएसबी डिडक्ट होता है। जैसे आपको चार्जर लगाते हैं और आपको ऊपर समझ में आ जाता है कि हाँ मेरे सिग्ने, सिग्नेचर दिख गए हैं चार्जिंग लगाने वाले, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर एक T star A C C one है, ए सी सी टू है। इसका फुल फॉर्म होता है एसेसरी। सो बेसिकली ये एक एसेसरीज की सप्लाई है। आप नोटिस करते होंगे कि कई बार आप केबल लगाते होंगे और accessories not supported, accessories not supported, ऐसा कुछ एक मैसेज भी आता होगा। दोस्तों आपका जो केबल है वो रिवर्सिबल है, वो टाइप सी के जैसे है। आप ऐसा भी लगा सकते हो, ऐसा भी लगा सकते हो iPhone में। सो बेसिकली एसेसरीज वन और एसेसरीज टू यही सप्लाई है। अगर इसमें से एक भी सप्लाई ओपन हुई सो आपका केबल एक जगह तो कनेक्ट हो जाएगा पर दूसरी जगह कनेक्ट नहीं होगा। अब वो कोई सा भी हो सकता है। सो ये दोनों जगह कनेक्ट हो, इसके लिए इसका एसेसरीज वन और एसेसरीज टू दिया हुआ है। सो ये दिमाग में रखिएगा। और ये आपके एरर्स अगर आ रहे हैं एसेसरीज का, सो ये आपको ये लाइन और ये कॉयल चेक करनी होगी, ठीक है। ये कॉइल निकल सकता है या इस लाइन पे लीकेज आ सकता है। अब मैं बात करूंगा इस आईसी को ऑडियो आईसी माइक से जोड़ा गया है। मतलब आप समझिए अगर माइक में आपको किसी प्रकार की प्रॉब्लम जा रही है और आप ऑडियो में काम कर चुके हैं तो भी आपको यूट्यूब में काम करना पड़ेगा, ठीक है। अब ओवरऑल अगर मैं बात करूं दोस्तों यहाँ पर यहाँ पर मेन सप्लाई जो अब और एक सप्लाई आ रही है यहाँ पर, देखिए कि चार्जिंग जो कनेक्टर है या जो आप एपीसी कनेक्टर बोले आप जिसको भी, आप उस कनेक्टर से इस नंबर से एक पाँच वोल्टेज की सप्लाई जिसको हम बी बस बुलाएंगे, वो सप्लाई यहाँ पर एंटर कर रही है, ठीक है। और इसके बाद एक मॉसफेट में जा रही है। अब ये है क्यू वन सेवन। अगर दोस्तों मैं इस मॉसफेट की बात करूं, आप नोटिस कीजिएगा क्यू वन सेवन, ये देखिए, अगर मैं दोस्तों इस मॉसफेट की बात करूं तो देखिए ये ये मॉसफेट है और ये जो मॉसफेट है दोस्तों, ये यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो ये एक पी चैनल का मॉसफेट है और इसके जो गेट है, इसको गेट को लो किया गया है एक हाई वैल्यू रजिस्टर टेन के के साथ। अगर ये हट जाएगा तो ये जो आईसी है काम करना बंद कर देगी। और यहाँ पर हम बात करेंगे पाँच वोल्ट को ड्राइव किया गया है यहाँ पर। सो बेसिकली ये आपका एक ड्रेन हो गया, ये आपका सोर्स हो गया है। और यहाँ पर इसको अगर मान लीजिए ये ख़राब हो जाता है तो आप इस मॉसफेट को चाहे तीन नंबर से दो नंबर पर जंपर भी मार सकते हैं। पर दोस्तों जंपर मत मारिए, मॉसफेट लगाइए, क्योंकि कहीं ना कहीं ये एक प्रोटेक्शन का काम कर रहा है। आगे जाके महंगे मोबाइल हैं, आपका मोबाइल ख़राब हो सकता है और you to आई सी ख़राब हो सकती है और बहुत सारी चीज़ें प्रॉब्लम आ सकती हैं। सो मैं ज़रूर बोलूँगा मॉसफेट लगाइए, ठीक है। तो आप ये मॉसफेट को समझ गए होंगे। अब मैं बात करता हूँ यहाँ पर। सो अब इसको आप समझिए तो यहाँ पर क्या हो रहा है दोस्तों कि यहाँ से इस मॉसफेट के थ्रू पाँच वोल्ट एंटर कर रहे हैं, यहाँ पर इस मॉसफेट को लो किया जा रहा है और ये पाँच वोल्टेज ड्राइव हो जा रहे हैं इधर और इस आईसी को पाँच वोल्टेज एक इन हो रहे हैं। जैसे इसको पाँच वोल्टेज इन हो रहे हैं तो ये क्या कर रही है, ये डी सिक्स पे एक इनेबल वोल्टेज दे रही है। अब डी सिक्स वाली जो पैड लाइन है वो जुड़ी हुई है आपकी टिग्रिस से, जो चीज़ आपकी चार्जिंग आईसी है। अब आप नोटिस कीजिएगा यहाँ पर जैसे ही इसको you to को ये पाँच वोल्ट इन होता है, ये यहाँ पर एक 1.8 वोल्टेज की सप्लाई निकालती है, ठीक है, और as a E N signal निकालती है और जो हमारे चार्जिंग आईसी को मिलता है। ये चार्जिंग आईसी है और इसको 1.8। सो आपको इस टेस्ट पॉइंट पर 1.8 वोल्टेज चेक करना है, ये आ रहे हैं कि नहीं आ रहे चार्जर लगाने के बाद। अगर आ रहे हैं तो मतलब आपका U2 enable भेज रहा है, U2 आपका ओके हो सकता है, आपको चार्जिंग आईसी पे काम करना पड़ेगा। हालांकि U2 को चेक करने के टेस्ट पॉइंट होते हैं जिस पर रिवर्स और फॉरवर्ड मोड पे हम जो रीडिंग है वो निकालते हैं और वो रीडिंग के हिसाब से हम देखते हैं कि वहाँ पर क्या हो रहा है, ठीक है। तो वो आप अगर बोलेंगे, कमेंट करेंगे तो मैं आपको टेस्ट पॉइंट की रीडिंग एक बार प्रैक्टिकली चेक करके दिखा दूंगा। अगर आप कमेंट्स ज़्यादा करेंगे, लाइक ज़्यादा करेंगे तो फिर मैं आपको ज़रूर दे दूंगा, ठीक है।
और दोस्तों तो ये सप्लाई आनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर ये सप्लाई नहीं आएगी तो चार्जिंग आईसी इनेबल नहीं होगी और आपका लगाओगे आपको चार्जिंग नहीं होगी। सो आप चार्जिंग आईसी पे काम करते रहोगे करते रहोगे, कोई मतलब नहीं, आपको उसका इनेबल सिग्नल देखना पड़ेगा। सो ओवरऑल आइए इसका स्ट्रक्चर की फिर से बात करें। और ये वीडियो काफ़ी बड़ा हो गया है। मैं पहले भी बोलता हूँ, मैं वीडियो बड़ा बनाने के पक्ष में बिल्कुल भी नहीं हूँ और मैं छोटा वीडियो बनाने के पक्ष में रहता हूँ हमेशा। सो, अगर यहाँ पर मैं फंडामेंटल ये बात करूँ कि कौन कौन से क्या क्या फॉल्ट आ सकता है सो आइए ये वाली बात भी कर लेते हैं। यहाँ पर हम देख लेते हैं, यहाँ पर हमारी चार्जिंग का प्रॉब्लम आ जाएगा, यहाँ पर हमारा बूट मतलब बेसिकली हमारा फ़ोन डेड हो जाएगा और ये तो हमारा बेसिकली कंपनी वाले काम है तो ये हमारे को कोई इतना दिक्कत करेंगे नहीं। यहाँ पर अगर ये मॉसफेट ख़राब हो गया तो ये चार्जिंग नहीं होगी, ये भी दिमाग में ध्यान रखना, ठीक है। ये प्रॉब्लम से माइक का प्रॉब्लम आ सकता है, पर आपको सबसे पहले सारा ऑडियो चेक कर लेना है, उसके बाद में यहाँ पे आना है। आपने ये वाली लाइन करनी हुई तो पीसी से कनेक्शन नहीं होगा, ये वाली लाइन हुई तो डाटा सेंड नहीं होगा, ये वाली लाइन हुई तो डिटेक्ट नहीं होगा, और ये वाली लाइन हुई तो एसेसरीज का फॉल्ट आ सकता है, ठीक है। और अगर मैं बात करूँ यहाँ पर, अगर रिसेट की लाइन नहीं हुई तो यह इसी ऑन ही नहीं होगी, रिसेट ही नहीं होगी तो फिर वो कुछ भी वोल्टेज ही नहीं लेगी, और ये वोल्टेज नहीं आएंगे तो ये आईसी ऑन नहीं होगी। सो ये सारी चीज़ आपको चेक करनी पड़ेगी। दोस्तों कैसा लगा वीडियो बताएगा ज़रूर, और इस दिवाली के पावन पर्व पे आपको ये वीडियो दे रहा हूँ और होपफुली ये वीडियो आपको पसंद आए। और मुझसे आप रिक्वेस्ट में वीडियो भी मांग सकते हैं, कौन से टॉपिक पे आपको क्या वीडियो चाहिए, जो जेन्युइन टॉपिक होंगे उस पर मैं वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। बाकी बहुत सारी क्लासों का कंटेंट भी होता है, बट हमारी क्लासों में ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों, हम दिल से देते हैं और हम मेरे पास जो भी है मैं सब दे दूंगा, क्योंकि मैं यही मानता हूँ कि जिस वक्त मैं खाली हो जाऊँगा उस वक्त मैं अपने आप को फिर से भरूँगा और उसके बाद भरने के बाद फिर आपको नई चीज़ देने के लिए वापस आ जाऊँगा। So thank you very much. और दिमाग में रखिएगा, जितनी चीज़ मैं आपको समझा रहा हूँ, आपको अगर वही सारी चीज़ें दूसरे इंस्टीट्यूट में मिलती हैं किसी iphone के इंस्टीट्यूट में, तो आप समझिए कि आपको बेहतर पढ़ाया जा रहा है। अगर आपको ये चीज़ें नहीं पढ़ाई जा रही है, नहीं समझाई जा रही हैं, सिर्फ यूट्यूब उतरवा के लगवाया जा रहा है या यूट्यूब को बोल दिया जा रहा है कि U S B I C है, सिर्फ ये दो वोल्टेज चेक कर लो, सो मुझे लगता है कि आप अपना वहाँ टाइम वेस्ट कर रहे हैं। सो आई होप कि आपको ये क्लास अच्छी लगी हो, ये वीडियो अच्छा लगा हो। इस वीडियो पे कमेंट करें और लाइक करें। Thank you. से थर्मिस्टर अभी तक कोई यूट्यूब में नहीं बताया होगा।
क्या नाम है आपका?
संतोष।
अभी आप क्या करने वाले हैं?
उसका सीपीयू निकाल रहा हूँ।
कौन सा फ़ोन है ये?
M I Y Y one.
Y one है ये।
जी।
तो अभी आप इसका सीपीयू निकालने वाले हैं।
सबसे नंबर वन इंस्टीट्यूट। ठीक है दोस्तों।